हेलो दोस्तों, तो ये आपका जनसत्ता का आर्टिकल है और बहुत बेहतर तरीके से लिखा गया है। विविधता की संस्कृति और शिक्षा, ये आपके जगमोहन सिंह राजपूत ने राजपूत साहब ने लिखा हुआ है। याद रखिए आप लोग कि कई बार आप देखते हैं कि जो द हिंदू में रहते हैं आर्टिकल, वो आपके कई इस तरह के पेपर जो हिंदी मीडियम के पेपर हैं हिंदी भाषा में, उनमें भी कई बेहतर आर्टिकल आपके लिखे रहते हैं। तो अगर आपको टाइम मिलता है और अगर आपके पास टाइम रहता है तो आप ऑनलाइन भी, जैसे the Hindu sorry सत्ता हो गया, उसके बाद आप देखिए बिजनेस स्टैंडर्ड हो गया, उसके बाद देखिए कि कभी आपका जो हिंदुस्तान पेपर है उसमें भी आर्टिकल बढ़िया निकलते हैं। कभी आप देखिए कि दैनिक जागरण जो राष्ट्रीय संस्करण है उसे भी देख लिया करिएगा, क्योंकि जो आर्टिकल है ये आपके निबंध के लिए बहुत बेहतर रहते हैं, आंसर राइटिंग के लिए भी, में भी बहुत योगदान देते रहते हैं। तो इन आर्टिकलों को देखते रहिए करिएगा, क्योंकि आप अगर एक न्यूज़पेपर फॉलो करते हैं तो उसमें ये आर्टिकल आपको सभी आर्टिकल एक जगह नहीं मिलते हैं। तो आपके पास अब तो सुविधा है, मोबाइल है, इंटरनेट है, तो उस पर भी आप लोग देख सकते हैं। भारत देश की विविधता और संस्कृति और शिक्षा के बारे में बात की जा रही है। तो एक बार आप लोग मैप्स में देख लीजिए भारत, ये है हमारा प्यारा एशिया में भारत हमारा ये है। श्रीलंका ये आपका पड़ोसी है, बांग्लादेश है, म्यांमार, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, और ये आपका चीन है। क्या है? चीन है। चीन से हमारी सीमा नहीं लगती थी, लेकिन तिब्बत पर जब चीन ने कब्जा कर लिया तो हमारी सीमा आपकी चीन से भी लगने लगी है। ये आप नीचे बंगाल की खाड़ी देख रहे हैं, अरब सागर देख रहे हैं, लक्षद्वीप सागर देख रहे हैं, ये आप हिंद महासागर देख रहे हैं। हिंद महासागर मतलब महासागर, सभी महासागरों में एकमात्र हिंद महासागर ऐसा है जो किसी देश के नाम पर, जिसका नाम पड़ा हुआ है। हिंद कहा जाता ना भारत को, उसी के नाम पर उसका नाम पड़ गया है। और एक बात हमेशा याद रखिए, आपको लगता है कि इस सरकार में या किसी सरकार ने भारत को बचा कर रखा हुआ है, तो भारत कोई मामूली चीज नहीं है। आप कहते हैं कि हम भारत को बचाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, या आप कहते हैं कि धर्म को बचाने की जरूरत है। जिन लोगों ने हमें बचाया के रखा हुआ है उनको हमें बचाने की जरूरत, हमारी औकात इतनी नहीं रही है कि हम उनकी सुरक्षा कर सकें। तो नेता आते हैं, रोटी सेकते रहते हैं, जाते रहते हैं, सब होता रहता है, लेकिन ना तो भारत की कभी रक्षा की जरूरत इस तरह पड़ी है कि तुम घर में ही काटना शुरू कर दो, घर में ही धर्मों में बांट दो। भारत का मतलब तो वो है कि इससे यहाँ सभी आप, फिर चाहे मुस्लिम हो, फिर चाहे हिंदू हो, फिर चाहे जैन, बौद्ध, ईसाई, जो भी समाज हो, सिख हो, सभी को एक मतलब एक आप देखते हैं ना कि एक माला में पिरो कर रखा हुआ है। जब हमारा देश आजाद हुआ तो उस समय लोगों के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा और बाहरी शक्तियों के द्वारा कहा गया कि भारत एक साल भी नहीं टिक सकता है।
क्योंकि भारत में अनेक जातियां हैं, अनेक समूह हैं, अनेक मतलब जात धर्म है, तो ये कई भागों में बंट जाएगा। लेकिन भारत आज भी बराबर टिका हुआ है अपनी स्थिति। आज की बात नहीं कर रहा हूं, हजारों साल से भारत अपनी यथास्थिति पर टिका हुआ है। तो ये सोचना आपकी गलतफहमी है कि भारत को कोई नुकसान पहुंचा सकता है। देश में ऐसा कौन होगा जो भारत की हर प्रकार की श्रेष्ठता को वैश्विक स्तर पर उजागर और स्थापित होते ना देखना चाहे। हम सभी ने अनेक महत्वपूर्ण अवसरों पर यह वाक्य भारत को विश्वगुरु बनना है अनेक बार सुना भी है। क्या है? अनेक बार सुना है। जब जब और जहां जहां यह वाक्य कहा जाता है तो कुछ लोग असमंजस और आशंका से घिर जाते हैं। लेकिन जो भी व्यक्ति भारत और उसकी प्राचीन सभ्यता संस्कृति से परिचित है वह इस संभावना को नकारता नहीं है कि भारत विश्वगुरु बन सकता है, भारत विश्वगुरु बन सकता है। लेकिन एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि आपके यहाँ के जो भी पॉलिटिशियन हैं, इनके ये कभी विश्वगुरु नहीं बना सकते हैं भारत को। इनमें से अधिकतर नेताओं के आप कुछ अपने निजी हित होते हैं, राष्ट्रीय हित से ज्यादा इनकी अपनी पार्टी के फिर या अपने हित ज्यादा जुड़े रहते हैं। आप सबसे देख सकते हैं कि अभी करंट में अगर बात की जाए तो आपको लगता है कि करंट की गवर्नमेंट या फिर कोई दूसरी गवर्नमेंट ने भारत को आगे बढ़ा दिया है, तो मुझे नहीं लगता है कि इस तरह का आपने देख पाया होगा। नेपाल जो हमारा पड़ोसी हुआ करता था, बहुत पड़ोसी है लेकिन बहुत अच्छा मित्र हुआ करता था, एक भाई की तरह आप नेपाल को मदद करते थे, समझ रहे हैं। रोटी बेटी का रिश्ता हुआ करता था, कहते थे नेपाल, क्योंकि अभी भी आप देखते हैं कि कई बेटियों की शादी नेपाल में भी हुई है, नेपाल की कई बेटियों की शादी भारत में भी हुई है। लेकिन आज आप अगर देखें तो सबसे बुरी स्थिति में हमारी दोस्ती ये बदल चुकी है दुश्मनी में। नेपाल से हमारे रिश्ते जितने खराब से खराब हो सकते थे दुनिया में, मतलब अभी तक की समय में सबसे बुरे हमारे रिश्ते हो चुके हैं। श्रीलंका से देख सकते हैं, पाकिस्तान से हमारे पहले से ही रिश्ते खराब रहे हैं, बांग्लादेश से हमारे रिश्ते समय समय पर खराब होते रहते हैं, और चीन से हमारे रिश्ते खराब हो ही रहे हैं। तो आप ये नहीं कर सकते हैं कि हमारे यहाँ के नेता इन्हें भारत को विश्व गुरु बना सकते हैं। हाँ, अगर ऐसा नेता मिल जाए जो अपनी पार्टी या जीतने से ज्यादा अपने देश पर ज्यादा ध्यान दे, और मुझे अभी नहीं दिखता है कि आप देख पाएंगे कि कोई मोदी साहब आए हुए थे तो उनसे उम्मीद भी थी हम लोगों को, खुद से ज्यादा हम लोग उम्मीद रखा करते थे। और आपने देखा है कि जिस तरह से शुरू में दो हज़ार चौदह में जीते, उन्होंने सबको लेकर बराबर चले, फिर चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी हो, सबको बराबर। इसी का परिणाम रहा है कि सभी मुस्लिम देश आपके साथ आए। लेकिन आपने देखा है उसके बाद मोदी साहब ने एक हटकर राजनीति करने लगे, अपने वादे के तहत वो नहीं चल सके। इसलिए आप देख रहे हैं कि मुस्लिम देश भी आपके जम्मू कश्मीर पर पुनर्विचार करने की बात करने लगे हैं। ठीक है, ऐसे लोग यह भी मानते हैं कि इस इस सुनहरी अभिलाषा के पूर्ण होने की संभावनाएं घोषणा से नहीं है, उन तथ्यों के विश्लेषण से निकलेंगी जिनके कारण भारत आज इस उस स्थिति में नहीं है। वे यह भी मानते हैं कि इस प्रकार की घोषणा की आवश्यकता नहीं है, भारत विश्वगुरु बन गया है या फिर बनने की ही वाला है। अनेक लोग इसे इस प्रकार घोषित करते हैं जैसे कोई युद्ध जीता जाने वाला है, उनकी विजय होने की ही वाली है। इसके लिए जो इसके लिए तो ज्ञानोपार्जन परंपरा आज की शिक्षा व्यवस्था को उसी प्रकार के त्याग और तपस्या के द्वारा समृद्ध करना होगा, जिसके लिए प्राचीन भारत के ज्ञान ज्ञानी जन ज्ञानी जन जाने और सराहे जाते थे। भारत के साथ ज्ञान ध्यान ज्ञान ध्यान दर्शक के सिद्धांत को और व्यवहारिकता की उस ऊंचाई तक ले जाना होगा जिसमें सर्वभूत हित रता और सर्वे भवन्तु सुखन सुखिन का भाव निहित हो, जिसमें सभी के प्रति अपनापन स्पष्ट हो और जीवन की सार्थकता और संतुष्टि की सार्वभौमिक भौमिक समझ बिखरी हो। हजारों साल पहले यदि यह आकर्षण तक्षशिला, नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रम विश्वविद्यालय में विश्व भर के देशों से लोगों को यहाँ के विश्व प्रसिद्ध शिक्षा केंद्रों में स्वतः ही लाना था, तो ऐसा आगे भी संभव क्यों नहीं होगा। और आप जानते हैं कि हमारे यहाँ बहुत पुराने विश्वविद्यालय हैं, तक्षशिला, नालंदा, विक्रम विश्वविद्यालय प्राचीन भारत से, समझ रहे हैं, तब हमारी स्थिति बेहतर हुआ करती थी, लेकिन आज आप पलटती दिख रही है। ज्ञानार्जन की आज की विधा और व्यवस्था अर्थात शिक्षा तंत्र से अधिकतर जानी पहचानी जाती है। शिक्षा की गतिशीलता या शिथिलता और उसकी संस्कृति पर लगातार जीवंतता से पड़ते प्रभाव की गहन व्याख्या और विवेचना समय समय पर करते रहने से ही सभ्यता विकास, प्रगति और मानवीयता में भारत अपनी विशिष्टता को पुनः स्थापित कर सकता है। जैसे जैसे और जब जब पश्चिम के विद्वानों ने भारत को बिना किसी पूर्वाग्रह के समझने का प्रयास किया है, उसके ज्ञान भंडार और संस्कृति की श्रेष्ठता को पहचाना, उनकी श्रद्धा और सम्मान उसके प्रति बढ़ता गया। एक बड़ा ही प्रसिद्ध उद्धरण अनेक बार दोहराया जाता है कि भारतीय संस्कृति की गतिशीलता और समयानुकूल बने रहने की क्षमता के यशोगान में वैश्विक स्तर पर अनेकानेक मनीषियों के नाम लिए जाते हैं। मगर यहाँ मैं प्रसिद्ध विद्वान डॉक्टर अर्नाल्ड टायनबी का उद्धृत कर रहा हूँ। यह भली भांति स्पष्ट हो रहा है कि एक अध्याय जिसकी शुरुआत पश्चात थी, यदि उसका अंत मानव जाति के आत्मसंहार में नहीं होना है तो समापन भारतीय होगा।
मानव इतिहास की सबसे अधिक खतरनाक क्षण में मानव जाति की मुक्ति का यदि कोई रास्ता है तो वह भारतीय है। चक्रवर्ती अशोक और महात्मा गांधी का अहिंसा का सिद्धांत और श्री रामकृष्ण परमहंस के धार्मिक सहिष्णुता के उपदेश की मानव जाति को बचा सकते हैं। आप समझिए कि अहिंसा इतना हमारे लिए जरूरी है। हिंसा यार, हिंसा से आप एक समय के लिए सफल हो सकते हैं, एक छोटे से भी समय के लिए, हाल मतलब जल्दी सफल हो सकते हैं, लेकिन बहुत आगे तक आप नहीं बढ़ सकते हैं। वो कहा जाता है ना कि आंख के बदले आंख अगर फोड़ी जाए तो पूरी दुनिया को अंधा बना सकती है। तो इसलिए अहिंसा बहुत, अशोक आप समझ सकते हैं कब की बात की जा रही है। अशोक प्राचीन भारत में अशोक ने क्या कहा था कि हमें दूसरे के धर्मों की दूसरे धर्मों की हमें इज्जत करना चाहिए, यानी कि सम्मान करना चाहिए, माँ बाप, परिवार, इंसानियत, इस तरह के सभी अशोक के समय आप सूची देने लगे थे। और पशुओं के प्रति दया भाव, अस्पताल भी खोले गए अशोक साहब के द्वारा उस समय आप सोच सकते हैं। मौर्य वंश का शासक था महान शासक अशोक। या हमारे पास एक ऐसी हमारे यहाँ हमारे पास एक ऐसी मनोवृत्ति व भावना है जो मानव जाति को एक परिवार के रूप में विकसित होने से में सहायक हो सकती है। इस इस अणु युद्ध में विनाश का यही विकल्प है। अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त इतिहासकार विल दुरान ने लिखा था कि आज के हर विद्यार्थी के लिए सबसे बड़े बड़े शर्म की बात यही होनी चाहिए कि वह भारत से पूरी तरह परिचित नहीं है। वे अपने जगत प्रसिद्ध रचना स्टोरी ऑफ सिविलाइजेशन के पहले भाग में भारत में सभ्यता के विकास और प्रगति की प्रभावशाली निरंतरता पर मोहन मोज मोहनजोदारो से लेकर गांधी टैगोर मोहनजोदारो से लेकर गांधी टैगोर रमन तक के परिदृश्य पर दृष्टि डालते हैं। आध्यात्मिक और आध्यात्मिकता और दर्शन की उपलब्धियों की गहराइयों की प्रशंसा करते हैं। खगोल विद्या की तीन हजार साल पहले की वैज्ञानिकता की दृष्टि और उपलब्धिता उपलब्धियों से चकित होते हैं। प्राचीन भारत की धार्मिक आस्थाओं में विविधता की अपूर्ण पूर्ण स्वीकारता, स्वायत्तता के दूर दूर तक फैले प्रभाव का वर्णन करते हैं। अंत में वे लिखते हैं कि भारत की पेटेंट स्कॉलरशिप अब उस यूरोप के सामने आ रही है जिसने मान लिया था कि कल विकसित यूरोपीय सभ्यता ही भविष्य की सभ्यता का एकमात्र रास्ता है। दुर्भाग्य है कि भारत को जब भारतीय ही समझने का प्रयास नहीं करते तो अन्य को दोष कैसे दिया जा सकता है। आप समझिए कि अभी भी आप कई बार सुनते हैं कि नेता विरोध कर रहे होते हैं कि वंदे मातरम नहीं बोलना चाहिए, अब बोलना चाहिए, फिर जी एस टी हो, फिर राष्ट्रगान हो, या फिर राज्यों का बंटवारे की बात हो, भाषा की बात हो। तो आप कई नेताओं को भी इंटरव्यू में देख चुके होंगे, आप लोग सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होते रहते हैं इस तरह के, कि उन्हें मालूम खुद नहीं है कि भारत में कितने राज्य हैं।
समझ रहे हैं कितने संघ शासित राज्य हैं, कितनी भाषाएं हैं, वंदे मातरम खुद नहीं आ रहा है, जी एस टी का मतलब खुद पता नहीं है। आप सोचिए कि दुनिया को, मतलब ये नेता आपको लगता है कि बढ़ा पाएंगे आगे? समझ रहे हैं आप लोग? आपके जो भी आप स्कूलों की हालत देख सकते हैं, सरकारी स्कूलों की, बच्चों की हालत छोड़िए, उनमें जो पढ़ाने वाले शिक्षक हैं उनकी हालत छोड़िए, उन्हें आपकी बत्तीस, अगर आप अभी अट्ठाईस राज्य हैं वर्तमान में, ठीक है, और आठ आपके अट्ठाईस राज्य हैं और आठ के आपके केंद्र शासित प्रदेश बचे हुए हैं। दो हज़ार बीस की बात कर रहा हूं अभी जुलाई की, इस समय इतना ही है, अट्ठाईस और आठ। अभी आप जाकर किसी सरकारी स्कूल के मास्टर से पूछिए तो उन्हें नाम इतना बताना छोड़िए कि कितने राज्य हैं, हो सकता है एक कहीं से रट रटू लेके मालूम चल जाए, तो सभी राज्यों के नाम नहीं बता सकते हैं, सभी की राजधानियां नहीं बता सकते हैं, तो आप बच्चों को क्या सीखेंगे? समझ रहे हैं? वो जब हमारे बच्चे हमारे देश की संस्कृति यानी कि हमारी क्या पहचान रही है उसके बारे में नहीं जानते होंगे तो हम कैसे उम्मीद लगा सकते हैं कि हम विश्वगुरु बन सकते हैं? देखिए, आप जब अपने बारे में समझते हैं और अपने आप को एक ऊंचाई पर रख लेते हैं, इतनी मेहनत अपने आप पर कर देते हैं कि एक ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं, उसके बाद ही लोग आपसे जुड़ना पसंद करते हैं, लोग आपके बारे में जानना पसंद करते हैं। आप पूरी तरह से खत्म हो जाइए, यानी कि कहने का मतलब आप पूरी तरह से बर्बाद हो जाइए, कोई आपके बारे में नहीं जानेगा। अगर आप ऊंचाई पर पहुंचकर गिरिए तो हर कोई आपके बारे में जानने की कोशिश करेगा। तो ये हाल है। और मैं हमेशा से बोलता आया हूं कि अगर हमें देश को आगे बढ़ाना है तो शिक्षा, स्वास्थ्य और प्रशिक्षण, इन्हें पूरी तरह से मुफ्त कर देना चाहिए। गरीब के गरीब का बेटा भी वी आई पी स्कूलों में पढ़ सकता है और गरीब अपने इलाज के लिए बेहतर हॉस्पिटल में जा सकता है बिना भेदभाव के कोई। और आप सोचिए कि दिल्ली, मुझे बढ़िया लगा, दिल्ली केरल का मामला मैं हमेशा उदाहरण देता रहा हूं। दिल्ली में चुनाव हुए, आपने देखा है हर पार्टी ने अपनी पूरी दम लगा ली थी। अगर हाँ हमारे होम मिनिस्टर साहब अगर वोट मांगने जाएं, उसके बाद भी अगर वो जीत ना पाए तो ये सबसे बड़ी उनकी फेलियर ही कहिए, क्योंकि दिल्ली की जनता ने किस तरह से अरविंद केजरीवाल को दोबारा चुना है इतने तगड़े बहुमत से, तो आप समझ सकते हैं कि कुछ तो काम किया होगा। और जो कहते हैं ना कि वो कुछ काम नहीं किया है, उनको मैंने देखा है वो अपना इलाज करवाने के लिए दिल्ली सरकार के जो हॉस्पिटल हैं उनमें जा रहे हैं इलाज करवाने के लिए। तो दोष देना किसी पर आसान होता है, लेकिन उसने काम किया उस सच्चाई को सामने लाना बहुत मुश्किल होता है। इस बार मैंने देखा है दिल्ली चुनाव में कि मीडिया पूरी एक खिलाफ थी, अरविंद केजरीवाल को जितना नीचे गिराना गिरा के दिखा सकती थी उसने दिखाया हर चीज से, लेकिन जनता जागरूक हो चुकी है चुकी है दिल्ली की, ठीक है। और याद रखिए, एक समय हो सकता है कि अगर देश की जनता जागरूक हो जाए तो मुझे लगता है कि पूरी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। जात पात, धर्म, नीच ऊंच, इस तरह के सब मुद्दे खत्म हो जाएंगे। उसके बाद अगर आप काम करते हो बेहतर तो ही आपको वोट मिलेंगे। एक समय आएगा ऐसा, अभी तो दूर दूर तक नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन हो सकता है दिल्ली में इस तरह की सुविधा हो चुकी है, जनता भली भांति समझ चुकी है, तो बाकी राज्यों में भी आप देखते रहिएगा। ऐसे कई राज्य देखे हैं जहाँ से मुख्यमंत्री पी एम साहब आए हुए हैं, उनके अपने राज्य की स्थिति देखिए, शिक्षा में देख लीजिए, लिंग अनुपात में देख लीजिए, स्वास्थ्य व्यवस्था में देख लीजिए, कितनी बुरी स्थिति है। तो ये सोचने वाली बात है कि दिल्ली, केरल जहाँ के प्रधानमंत्री साहब नहीं है उनकी स्थिति बेहतर है, और जहाँ के हमारे कई मुख्यमंत्री, कई आपके सांसद, कई मंत्री ये आते हैं, वहाँ की स्थिति देख सकते हैं। बुंदेलखंड से देख लीजिए आप लोग, बुंदेलखंड की स्थिति इतनी बुरी है कि किसी के पास खाने के लिए खाना नहीं अच्छे। हकीकत यही है। पढ़ाने की दूर छोड़िए, सरकारी स्कूल है, स्वास्थ्य व्यवस्था सरकारी हॉस्पिटल है, लेकिन आप सरकारी हॉस्पिटल की स्थिति जानते हैं, सरकारी स्कूलों के हालत जानते हैं, उससे बेहतर यही समझते हैं वो लोग कि घर में मर ही जाना पसंद करते हैं हॉस्पिटल जाने की बजाय। और यहाँ तक मैंने देखा है कि बीस से चालीस किलोमीटर तक हॉस्पिटल, सरकारी हॉस्पिटल नहीं है, कई गांव ऐसे भी दूर दूर बसे हुए हैं। तो ये पानी की सुविधा देखते हैं आप बुंदेलखंड में, आप सोचिए कि बुंदेलखंड में पानी की कोई कमी नहीं है। नर्म आपकी जो बेतवा बह रही है, बेतवा में मुझे लगता है कि काफी पानी रहता है, पीने की सुविधा हो सकती है। तो इसे मोड़कर आप सोचिए कि वहां से जो भी पाइपलाइन या फिर कोई और परियोजना चला के बुंदेलखंड को हरा भरा किया जा सकता है। लेकिन नेता, आप समझ रहे हैं, यह सर्व स्वीकार है कि भारत और भारतीयता से दूरी की ऐसी राष्ट्रव्यापी प्रवृत्ति के निर्मित होने से विदेशी शासकों की सुनियोजित षड्यंत्र की ही मुख्य मुख्यतः उत्तरदायी थी। मगर स्वतंत्रता के सत्तर साल बाद किसी अन्य पर दोषारोपण नहीं किया जा सकता है। हमें अपनी शिक्षा व्यवस्था में अपेक्षित परिवर्तन करने की पूरी स्वतंत्रता ही नहीं स्वतंत्रता ही नहीं आवश्यकता भी थी, मगर हमने प्रत्यारोपित व्यवस्था को छोटे मोटे परिवर्तन करने के लागू रहने दिया। ऐसा तब हुआ जब साम्राज्यवाद के विरुद्ध जीतने जितने भी स्वतंत्रता आंदोलन बीसवीं सदी में चले और सफल रहे, उनमें से किसी में भी संघर्ष काल में ही शिक्षा पर इतना ध्यान नहीं दिया गया जितना भारत ने भारत में दिया गया। इनमें से केवल अपनी शिक्षा व्यवस्था स्थापित करने की निर्णायक सोच थी, बल्कि उसमें संस्कृति विविधता की स्वीकार्यता और मानवीय मूल्यों की पुनर्स्थापना पर भी लगातार बल दिया गया। याद रखिए, अभी भी अंग्रेजों के जमाने के जो कुछ कानून हैं, ऐसे अधिनियम हैं जो अभी भी फॉलो किए जा रहे हैं। आप सोचिए कि बाबा आजम जमाने के हम लोग अभी भी उन्हें फॉलो कर रहे हैं। एक सोचिए, आपके पास अगर आप घर में दस मेंबर हैं, और अगर दसों को पढ़ा लिखा कर अच्छा आपके माँ बाप ने शिक्षा दी हुई है तो आप समझ सकते हैं कि बेहतर शिक्षा प्रशिक्षण मिला हुआ है, तो आप अलग अलग क्षेत्र में काम करेंगे और अलग अलग काम करेंगे तो बहुत बड़ा हिस्सा अमाउंट आएगा, मतलब आय बहुत बड़ी होगी, आपके जो जीवन चर्या होगी वो भी सुधारा जा सकता है, आपके आने वाली पीढ़ी होगी, बच्चे होंगे, उन्हें भी की जिंदगी को भी खुशहाल रखा जा सकता है। और वहीं दस मेंबर ऐसे लीजिए एक परिवार को जो कृषि पर निर्भर रहता है, वो बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं है, तो वो क्या करेंगे कि सभी एक एकड़ जमीन है उसी पर दसों काम करते रहेंगे, और हो सकता है दसों क्या करें कि उसे बांट लें, आधा आधा हिस्सा कर लें, और उनकी इतना भी खाने के लिए भी उनका पूर्ति ना हो। तो आप सोचिए, जनसंख्या बढ़ना कोई पिछड़ने का कारण नहीं हो सकता है कि मतलब जनसंख्या बढ़ रही है तो वो हमारे लिए फायदे लायक है, क्योंकि अभी देख रहे हैं युवा हमारी जनसंख्या है, अगर इन्हें बेहतर प्रशिक्षण दिया जाए, बेहतर शिक्षा दी जाए, बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था दी जाए, तो ये अपना योगदान तो कर ही लेंगे, साथ में जी डी पी यानी कि भारत के योगदान में, अर्थव्यवस्था में भी योगदान बराबरी से देंगे। समझ रहे हैं आप लोग? लेकिन इन्हें शिक्षा देने की आवश्यकता जरूरी होगी, और चीन ने यही किया है, इसलिए चीन ने फायदा उठाया है युवा जनसंख्या का, लेकिन हमारा भारत पिछली बार भी नहीं उठा पाया, इस बार भी नहीं उठा पा रहा है। कोरोना की चुनौती एक आदर्श शत्रु को पराजित करने की है। यह अपने आप में अप्रत्याशित और अभूतपूर्व है और है। यह मनुष्य के ज्ञान विज्ञान और बुद्धि की गहराई की सीमाओं का भान कराती है। प्रकृति के प्रति संवेदनशीलता के परिणामों को भी दर्शाती है। कोरोना ने इतिहास के इस मोड़ पर नया अध्याय ही नहीं, कालखंड भी हमारे सामने खोल दिया है। मनुष्य और मानवता के समक्ष जो चुनौतियां समय समय पर उभरी हैं, उनमें से अधिकांश मानव जनित ही होती हैं। उनका समाधान भी मनुष्य ही स्वयं निकालता है। जीवधारियों में उसे ही विचारों उसे ही विचारों की शक्ति और संकल्पना शक्ति के वरदान मिले हैं। जिज्ञासा उसकी मूलभूत प्रवृत्ति है। इस सब में सबसे ही उसकी सर्जनात्मक विस्फोटित होती है। एक दिन अभी कुछ ही दिन पहले हम लोगों ने एक ऐसा आर्टिकल पर्यावरण को लेकर, जलवायु को लेकर एक आर्टिकल भी डिस्कस किया था, उस पर भी तो आपको पता होना चाहिए कि अगर पर्यावरण में इतनी शक्ति है कि वो उसमें जो भी हानि होती है, उसमें जो भी समस्याएं थी वो रिपेयर कर लेती है, अपने आप को सुधार कर लेती है। बस हम हस्तक्षेप ना करें अपना। और आज हम लोग जो हस्तक्षेप कर रहे हैं उसी का परिणाम आप बीमारियों के रूप में, वायरस के रूप में भुगत रहे हैं। इस समय कोरोना के अलावा भी कई चुनौतियां हैं जिन जिन्हें नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। अनेक समस्याएं वैश्विक स्तर पर चिन्हित की गई हैं। इन पर नजर डालने का सबसे सरल तरीका है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संयुक्त राष्ट्र और यूनेस्को द्वारा स्वीकृत सतत विकास लक्ष्य दो हज़ार तीस पर निगाह डालना। याद रखिए, ये सतत विकास लक्ष्य है, इन्हें रट लीजिए।
क्योंकि आपके जो भी एग्जाम हो उसमें इंटरव्यू में भी पूछे जा सकते हैं। अगर आंसर राइटिंग करते हैं, मैं आप लोग निबंध लिखते हैं तो उसमें भी आप डाल सकते हैं इनको, और आप प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन इससे बनते रहते हैं। इनमें गरीबी, भूखमरी, स्वास्थ्य संतुष्टि, लिंग भेद, समानता, स्वच्छ पानी, साफ सफाई, आर्थिक विकास, काम के अवसर, न्याय, शांति, सहभागिता, जल, थल पर जीवन, अच्छी गुणवत्ता वाली कुशल युक्त शिक्षा जैसे सभी महत्वपूर्ण पक्ष लक्ष्य के रूप में शामिल है। एक बार इन सभी लक्ष्यों को आप बड़े ध्यान से पढ़िए और सोचिए कि अगर ये सभी लक्ष्य जो दिए गए हैं इन्हें अगर पूरी तरह से मतलब फॉलो कर लिया जाता है हमारे देश के देश में या फिर विश्व में कहीं भी, आप छोटे से स्तर पर ले लीजिए अपने देश पर ही, तो देखिए कि आपका देश किस तरह से आगे बढ़ेगा, आप खुद इसे देखेंगे। लेकिन इसे फॉलो करने की बात अभी दूर दूर तक तो नहीं नजर आ रही है, समझ रहे हैं आप लोग। हर मनुष्य को एक सम्मानजनक गरिमामय जीवन जीने का हक है। इसकी व्यवस्था प्रकृति के नियम में निहित है। व्यवधान तो मनुष्य के बनाए नियमों, व्यवस्थाओं और दृष्टिकोण के कारण उत्पन्न होते हैं। हर एक लक्ष्य में शिक्षा और शिक्षित व्यक्ति का महत्व स्वतः ही दिखाई देता है। कुल मिलाकर सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य सभी को अच्छी गुणवत्ता की शिक्षा देना ही है, क्योंकि उसमें उसके प्रभाव अन्य सभी पर सीधे सीधे पड़ते हैं। कहने का मतलब यह है कि आप सोचिए कि अगर आप शिक्षित हैं तो अपने परिवार को भी बेहतर शिक्षा दिला पाएंगे, आप अपनी स्वास्थ्य व्यवस्था पर भी बेहतर खर्च कर पाएंगे, आय होगी तो आप बेहतर जीवन चला पाएंगे, समझ रहे हैं। और आप दिल्ली सरकार का एक और उदाहरण अभी देखिए, अभी रिजल्ट आया हुआ है वहाँ, तो सरकारी स्कूलों में भी संतानवे अंठानवे परसेंट तक रिजल्ट रहा है, समझ रहे हैं। सरकारी स्कूल और प्राइवेट स्कूल से बेहतर परफॉर्मेंसिंग कर रहे हैं, परफॉर्मिंग जो सरकारी स्कूल है, समझ रहे हैं। तो एक गरीब को क्या चाहिए? स्वास्थ्य से मिल जाए, शिक्षा मिल जाए और फिर शिक्षण मिल जाए, वो गरीब कभी रहेगा ही नहीं। आप कह रहे हैं कि सत्तर साल से देख रहे हैं हर नेता, कोई भी नेता, मुझे नहीं लगता है कि आप किसी को पर्टिकुलर से रखिए, हर नेता अपनी रोटी सेकने के लिए सत्तर साल से नारा देता आ रहा है, गरीबी हटाना, गरीबी हटाओ। आप सोचिए कि अगर तीनों ये सुविधाएं दे दी जाए गरीब को किसी को, तो मुझे नहीं लगता है कि कोई गरीब रहेगा। एक अच्छी जाति से उठा लीजिए, उसे भी प्राइवेट स्कूल, यानी कि बेहतर, प्राइवेट से मतलब नहीं है, बेहतर जहां शिक्षा अच्छी सुविधा हो वहां रखिए। और एक आप जनजाति क्षेत्र में से यानी कि आदिवासियों में से उठा के रख लीजिए। एक समय के बाद आप देखेंगे कि दोनों इतने बेहतर शिक्षित हो जाएंगे कि आपको उन्हें नौकरी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो वो खुद अपनी नौकरी ढूंढ लेंगे, समझ रहे हैं। लेकिन अगर आप सोचिए कि शिक्षित कर दिया समाज को पूरे, तो नेताओं की रोटी कैसे सेकेंगी और अंधभक्ति कैसे रहेगी।
शिक्षा के चार मुख्य स्तंभ जिन पर चर्चा होती है उनमें से तीन से सभी परिचित हैं: ज्ञान पाना, कौशल सीखना और व्यक्तित्व विकास। इक्कीसवीं सदी में इन तीनों से पहले जिस स्तंभ को इंगित किया गया है वह है साथ साथ रहना सीखना। गांधी जी ने भारत की सामाजिकता, उसकी सांस्कृतिक परिपक्वता को समझना था, धर्म यानी सदाचरण की महत्व को समझना था, उसे व्यवहारिक स्वरूप देने में जीवन लगाया। उनका स्पष्ट विचार था, ऐसी कोई भी संस्कृति जो सबसे बचकर रहना चाहती है जीवित नहीं रह सकती है। भारत को इसे आत्मसात कर विश्व के समक्ष उदाहरण रखना होगा। और जिन लोगों को अभी लगता है कि वो विरोध करेंगे किसी पार्टी का या किसी नेता का, उन्हें मार दिया जाएगा या फिर उनके साथ बदला दिया जाएगा। अगर यही आप सोचिए कि हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने सोचा होता तो आज हमारा देश आज़ाद ना होता। और दूसरी बात, उन्हें इतिहास में हम लोग ना पढ़ रहे होते, इतिहास में उनका नाम कभी ना रहता। तो इतिहास उसी का लिखा गया है जो देश की प्रगति में जिसने हाथ दिया है। और आज हम लोग जिंदा लाश बनकर देख रहे हैं, अगर दूसरे समाज पर अगर अत्याचार हो रहा है तो हम हंसते हैं। अगर दूसरे की, अगर आप रोड पर देख रहे हैं किसी लड़की को अगर उल्टा सीधा बर्ताव किया जा रहा है तो हम हंसते हैं, क्योंकि वो हमारी बहन नहीं है, हमारी माँ बेटी नहीं है। और जब हमारी माँ बेटी पर खुद बीतती है तब हमें पता चलता है कि उस दिन हमें रोक देना चाहिए था। समझ रहे हैं? तो मतलब आपका कर्तव्य रहता है, तो इसलिए अपना कर्तव्य ना खाइए, वरना हो सकता है आप इस, इस तरह से जिंदा लाश बनकर दो सौ साल जी लें, लेकिन क्या उखाड़ लोगे? दो सौ साल के बाद भी तो मरोगे तो, कि नहीं मरोगे? उसके बाद तो कम से कम समझ में आ जाएगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि दस दिन जिए, कम से कम ऐसा तो जियो कि इतिहास में नाम कुछ रह जाए। चलिए मिलते रहेंगे हम लोग, कोई और नए आर्टिकल आएंगे तो उस पर भी बात करते रहेंगे, ठीक है। अपनी पढ़ाई अच्छे से रखिए और अभी इस महामारी के टाइम में अपना ख्याल रखिए और परिवार का ख्याल रखिए, क्योंकि इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि आपका ख्याल रखने के लिए दूसरा कोई है। आपका परिवार, अपने पड़ोसियों से संबंध अच्छे रखिए, वही आपका सही हो सही हो बुरे वक्त में साथ दे सकते हैं। नेता कोई किसी का नहीं होता है। महामारी के आप तीन महीने देखिए, कोई नेता रोड पर आपको दिखा है जनता की मदद करते हुए, जो चिल्लाते हैं कि हम खून पसीना दे बहा देंगे अपना जनता के पीछे, कोई नहीं दिखा है। इसलिए भरोसा कम ही करिए। समाज से की समाज सेवी संगठन और समाज सेवी लोग बहुत दिखे हैं, आपने देखा है, बहुत बेहतर तरीके से काम किया उन्होंने, ठीक है।